मैं एक ग्रह प्रवेश के पूजा में गया था और वहाँ पंडी जी पूजा करा रहे थे। पंडी जी ने सबको हवन में शामिल होने के लिए बुलाया और सबके सामने हवन सामगरी रख दी गई। पंडी जी मंत्र पढ़ते और कहते स्वाहां। लोग चुटकियों से हवन सामगरी लेकर अगने में डाल देते, घर के मालिक को स्वाह कहते ही अगने में घी डालने की जिमिदारी सौपी गई। हर वेक्ती थोड़ी सामगरी डालता, इस आशंका में कि कहीं हवन खत्म होने से पहले ही सामगरी खत्म न हो जाए। घर मालिक भी बूंद बूंद करके घी डाल रहे थे, उनके मन में भी यही डर था कि कहीं घी खत्म न हो जाए। मन तरोचार चलता रहा, श्वाहा होता रहा और पूजा पूरी हो गई। सब के पास बहुत सी हवन सामगरी बची रहे गई। घी तो आधा से भी कम इस्तेमाल हुआ था। हवन पुरहने के बाद पंडीजे ने कहा कि आप लोगों के पास जितनी सामगरी बची है उसे अगनी में डाल दें। ग्रह स्वामी से भी उन्होंने कहा कि आप इस घी को भी कुंड में डाल दें। एक साथ बहुत सी हवन सामगरी अगनी में डाल दी गई। सारा घी भी अगनी की हवाले कर दिया गया। पूरा घर धुएं से भर गया। वहां बैठना मुश्किल हो गया। एक एक करके सभी कमरे से बाहर निकल गया। अब जब तक सब कुछ जल नहीं जाता कमरे में जाना संभव नहीं था। काफे देर तक इंतजार करना पड़ा। सब कुछ स्वाह होने के इंतजार में। दोस्तों मेरी कहाने यहीं रुख जाती है। उस पुजा में मौजूद हर वेक्ति जानता था कि जितनी हवन सामगरी उसके पास है उसे हवन कुण में ही डालना है। पर सबी ने उसे बचाए रखा कि आखिर में सामगरी काम आएगी या खत्न न हो जाए। दोस्तों ऐसा ही हम सब लोग करते हैं। यही हमारी फित्रत है। हम अंत के लिए बहुत कुछ बचाए रखते हैं। जो अंत में जमीन, जाइजाद, प्रोपर्टी, बैंक बैलेंस, रूपिया, पैसा, फलाना, डिकाना, यह जो इस रूप के बित्र में सब यहीं पड़ा रह जाते हैं। जिन्दगी की पूजा खत्म हो जाती है, और हवन सामगरी बची रह जाती है। हम बचाने में इतने खोज आते हैं, कि यह भी हम भूल जाते हैं कि सब कुछ होना हवन कुण्ड के हवाले ही तो है, उसे बचा कर क्या करना, बाद में तो सिर्फ धुआ ही होना है। संसार हवन कुण्ड है दोस्तों और जीवन पूजा, एक दिन सब कुछ हवन कुण्ड में समाहित होना है, अच्छी पूजा वही है जिसमें हवन सामगरी का सही अनुपात में इस्तेमाल हो, ने सामगरी खत्म हो, ने बची रह जाए, यही मैनेजमेंट करना है। कभीर जी का एक दोहा साइद सब को पता है। दोस्तों, यह मनुश्य जन्म बार बार नहीं मिलेगा। तो क्यों न हम समय का, पैसों का, अपनी सोच का और अच्छे कारिया करके इसका सही सदुपियोग और इस्तेमाल करें। रादे रादे।